Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम State Quota Counselling अपडेट के बारे में बात करेंगे कि कौन कौन से स्टेट के अभी तक registration स्टार्ट हो चुके हैं, उन स्टेट्स की बात भी करेंगे जिनके मेरिट लिस्ट पब्लिश हो गई है और उन स्टेट्स की भी हम बात करेंगे जिनके registration क्लोज हो चुके हैं अभी तक, क्योंकि कुछ कुछ स्टेट ऐसे हैं जिनमें एक ही बार registration होता है, लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जिनमें हर एक राउंड में registration होता है। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि किसी भी स्टेट का आपका registration छूट नहीं जाए। आप जिस स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं उस स्टेट में आपको registration करना जरूरी है ताकि आपको State Quota की 85% seat मिल सके। MCC में 15% seat के लिए सभी स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल हैं, लेकिन State Quota में वही कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिनका डोमिसाइल है उस स्टेट का। तो सबसे पहले हम Counselling अपडेट में बात करते हैं केरला स्टेट की। तो केरला स्टेट के registration ऑलरेडी क्लोज हो चुके हैं, लेकिन वहाँ पर अभी जिन कैंडिडेट ने registration किया है उनको स्कोर अपडेट करना है और वो स्कोर अपडेट की लास्ट डेट 13 जुलाई 23 शाम 4 बजे तक एक्सटेंड कर दी गई है। ये पहले 7 जुलाई थी और अभी 13 जुलाई 23 तक शाम 4 बजे तक आप अपना नीट का स्कोर ऐड कर सकते हैं। अगर किसी कैंडिडेट को course भी ऐड करना है तो वो course भी ऐड कर सकते हैं, जैसे MBBS के अलावा और किसी course में admission लेना चाहते हैं तो वो course भी 13 जुलाई 23 तक ऐड कर सकते हैं और अपना स्कोर जरूर अपडेट कर दें। जिन कैंडिडेट ने स्कोर अपडेट नहीं किया है वो केरला स्टेट की Counselling के लिए कंसीडर नहीं होंगे। इसके बाद में स्कोर अपडेट कैसे करना है, तो केरला की जो वेबसाइट है C double E dot Kerala dot G O V dot in है, उसी वेबसाइट पर आप स्कोर अपडेट करना है आपको। वेबसाइट यहाँ लिखी हुई है W W W dot C double E dot Kerala dot G O V dot in पर 13 जुलाई 23 शाम 4 बजे तक स्कोर अपडेट कर दें। इस वेबसाइट पर जैसे ही विजिट करेंगे या एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड और कोड डालने के बाद लॉगिन करेंगे तो आपको स्कोर अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर आपने स्कोर अपडेट करना है। अब बात करें, नेक्स्ट बात करते हैं हम तमिलनाडु स्टेट से। तो तमिलनाडु स्टेट के फॉर्म की डेट ऑलरेडी क्लोज हो चुकी थी, लेकिन अभी इसको एक्सटेंड किया गया है और ये ट्वेल्थ जुलाई 23 शाम 5 बजे तक इसको एक्सटेंड किया है। तो तमिलनाडु स्टेट में जिन कैंडिडेट ने registration नहीं किया है और उसमें वो admission लेना चाहते हैं तो वो registration कर सकते हैं। तमिलनाडु स्टेट एक ओपन स्टेट है, यहाँ के private medical college में अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं और यहाँ के government कॉलेज में तमिलनाडु के रहने वाले कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं। तो जिनको तमिलनाडु के private medical college में admission लेना है मैनेजमेंट कोटा के तहत, तो वो registration कर सकते हैं। government के लिए वहां के डोमिसाइल कैंडिडेट भी ट्वेल्थ जुलाई 23 तक registration कर सकते हैं। अब इसका registration के लिए जो इसकी वेबसाइट है teen medical selection dot net है, इस पर आप जैसे ही विजिट करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पर अप्लाई के लिए click here to apply MBBS BDS degree courses government quota and management quota का यहाँ पर लिंक मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप registration कर सकते हैं। इजीली registration करने का प्रोसेस ये है कि government के लिए इसमें अलग टेप दिया गया है, प्रोस्पेक्ट भी अलग दिया गया है और ऑनलाइन application form का टेप भी अलग-अलग दिया है। MBBS BDS management quota के लिए जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं वो यहाँ से ऑनलाइन एप्लीकेशन पर क्लिक करके अप्लाई करेंगे यहाँ पर।
इसके बाद में हम नेक्स्ट बात करते हैं तेलंगाना स्टेट की। तो तेलंगाना स्टेट भी एक ओपन स्टेट है और इसका कॉम्पिटेंट अथॉरिटी यानी government कोटा के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि जो तेलंगाना स्टेट के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं वो अभी registration कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट फोर्टीन ऑफ जुलाई 23 रखी गई है। इसकी जो वेबसाइट है T S M E D A D M dot T S C H E dot in, इस पर जैसे ही विजिट करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा आपको। यहाँ पर आप मोबाइल एंड ईमेल registration करेंगे, कैंडिडेट registration करेंगे, डाटा अपडेट करेंगे, सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे और एप्लीकेशन का प्रिंट ले लेंगे। या नोटिफिकेशन और प्रोस्पेक्ट भी दिया गया है, इसको आप अच्छी तरह से पढ़ लें। मैं आपको बता दूं तेलंगाना स्टेट में तीन कैटेगरियां होती हैं। कैटेगरी ए जिसमें government कॉलेज के लिए Counselling होती है, इसका प्रोस्पेक्ट भी अलग होता है, इसके फॉर्म भी अलग फिल किए जाते हैं और ये जो तेलंगाना स्टेट के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं वो इसमें admission ले सकते हैं 85% State Quota के तहत। इसके बाद में जो कैटेगरी बी होती है वो मैनेजमेंट कोटा के तहत आती है, इसमें अदर स्टेट कैंडिडेट भी admission ले सकते हैं private medical colleges में। इसके अलावा कैटेगरी सी होती है जो एनआरआई कैंडिडेट्स के लिए होती है, एनआरआई कैंडिडेट इसमें admission ले सकते हैं। जो कैटेगरी बी और सी है इसके जो ऑनलाइन application form है ये बाद में शुरू होते हैं, तेलंगाना के काफी दिनों बाद शुरू होते हैं इसके। जो अदर स्टेट के लिए मैनेजमेंट कोटा की सीटें इसमें होती हैं उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा, उसके अभी registration स्टार्ट नहीं हुए हैं तेलंगाना स्टेट में। ये सिर्फ वहां के government कोटा के लिए ही registration स्टार्ट हुए हैं, जिसको कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कहा जाता है, जो वहां के डोमिसाइल कैंडिडेट इसमें admission ले सकते हैं वहां पर। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं आसाम स्टेट की। तो आसाम स्टेट में registration के लिए स्पेशल कैटेगरी के registration अभी स्टार्ट है, यानी कि स्पेशल कैटेगरी में स्पोर्ट्स आ गया, जो डिफेंस के पर्सनल हैं वो आ गए, जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके जो स्पेशल कैटेगरी के registration है, एक्स सर्विसमैन हो गया, डिफेंस पर्सनल हो गया, स्पोर्ट्स हो गया, तो इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फोर्टीन जुलाई 23 तक रखी गई है ये डेट, तब आप इसमें registration कर सकते हैं। इसकी वेबसाइट www.dme.assam.gov.in है, तो आप इस पर क्लिक करके ये registration कर सकते हैं इसमें। अब बात करेंगे हम मेघालय स्टेट की। तो मेघालय स्टेट की भी registration स्टार्ट हो गई है। यहाँ पर एक government कॉलेज है, तो इसके लिए registration की जो लास्ट डेट है फोर्टीन ऑफ जुलाई 23 रखी गई है मेघालय स्टेट के लिए। और इसकी जो वेबसाइट है N E I G R I H M S dot G O V dot in है। ये यहाँ पर आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फिल करनी है। ऑफलाइन का फॉर्मेट दिया गया है इस वेबसाइट पर। ऑफलाइन एप्लीकेशन फिल करने के बाद इसमें एक चालान फॉर्मेट भी दिया गया है। वो चालान फॉर्मेट आपको डाउनलोड करके फाइव हंड्रेड रुपीज का इसमें चालान है, वो फाइव हंड्रेड रुपीज आप पे करेंगे, ये चालान पे करेंगे यानी कि बैंक में डिपॉजिट करेंगे और इसकी कॉपी साथ में लगा करके आपको ऑफलाइन डिपॉजिट करना है ये application form. तो इसकी जो लास्ट डेट है वो फोर्टीन ऑफ जुलाई 23 रखी गई है।
इसके बाद में अगर हम बात करें अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश की Counselling पहले ही हो जाती है, कंप्लीट भी हो जाती है पहले, MCC से पहले ही हो जाती है, उसका seat अलॉटमेंट भी पहले हो जाता है, जो उसका शेड्यूल होता है उसके अकॉर्डिंग हो जाता है। और इसका शेड्यूल अभी आ चुका है। first round के लिए 18 जुलाई 23 इसमें लास्ट डेट रखी गई है, इसमें ऑनलाइन registration की, डॉक्यूमेंट्स अपलोड की। फिर आपके डॉक्यूमेंट्स से 24 जुलाई 23 तक वेरीफाइड होंगे, वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट्स का, और रजिस्टर्ड कैंडिडेट की लिस्ट 26 जुलाई 23 को पब्लिश कर दी जाएगी। 28 से लेके 7 अगस्त 23 तक चॉइस फिलिंग और लॉकिंग का समय रहेगा और first round का seat अलॉटमेंट 9 अगस्त 23 को आ जाएगा। इसके बाद में जो ऑनलाइन और फिजिकल रिपोर्टिंग होगा वो 14 अगस्त 23 रहेगा। second राउंड का भी शेड्यूल आ चुका है, शेड्यूल के अकॉर्डिंग ही इसमें Counselling होती है। तो ये 17 अगस्त 23 रखा गया है और लास्ट डेट रहेगी इसकी फिजिकल रिपोर्टिंग की 22 अगस्त 23। लास्ट में जब स्पोर्ट राउंड होगा वो बाद में नोटिफाई किया जाएगा कि ये स्पोर्ट राउंड कब होगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए आपको इसी इसकी जो वेबसाइट है उस वेबसाइट पर इस प्रकार से registration करना होगा। इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, इसमें फ्रेश registration पर क्लिक करके आपको registration करना होगा। तो ये तो थी स्टेट वाइज अपडेट जिनके registration फॉर्म ओपन हो चुके हैं और जिनकी जो किसी किसी की डेट एक्सटेंड हुई है उनके बारे में स्टेट वाइज। अब बात करते हैं कि कुछ ना कुछ स्टेट की कुछ अपडेट्स जरूर आई हैं। तो हरियाणा स्टेट में admission प्रोसीजर पब्लिश हो चुका है, जो पीजीआई रोहतक की वेबसाइट पर इसका आपको पूरा प्रोसीजर मिल जाएगा, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं क्या admission प्रोसीजर है हरियाणा स्टेट का, इतना ही अपडेट है। बाकी जम्मू कश्मीर, आंध्रा, तेलंगाना और आसाम, इन चारों स्टेट की मेरिट लिस्ट पब्लिश हो चुकी है, तो आप इनकी वेबसाइट पर जाकर के मेरिट लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं अगर आप इन स्टेट के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं तो। अब जिनके रजिस्टर registration ऑलरेडी क्लोज हो चुके हैं वो हैं केरला के पहले ही क्लोज हो चुके हैं, आईपीयू दिल्ली के पहले क्लोज हो चुके हैं और मणिपुर के पहले क्लोज हो चुके हैं registration. जैसे जैसे जिस जिस स्टेट के registration स्टार्ट होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। हमारा मकसद ये ही है कि आपके स्टेट का registration छूट नहीं जाए, क्योंकि हर साल ऐसे बहुत से बच्चे होते हैं जो जानकारी के अभाव में अपने स्टेट में registration नहीं करना, कहीं नहीं कर पाते हैं और बहुत से अच्छे बच्चे हमें बाद में भी संपर्क करते हैं जिनका registration छूट जाता है और फिर वो बाद में उनको पछताना ही पड़ता है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेकर के आते रहते हैं और जो Counselling रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो सारी आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। कौन से फॉर्म कब स्टार्ट हो रहे हैं, कौन से स्टेट की क्या अपडेट है, कौन से स्टेट की कितनी कट ऑफ जा सकती है, ये हम समय समय पर वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ इस वीडियो को भी शेयर करेंगे ताकि हर एक स्टूडेंट को इसका फायदा मिल सके। नई अपडेट के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।